सॉरी यार रिकॉर्ड नहीं कर रहा हूँ मैं। ओके ठीक है। हाँ, अच्छा नहीं है शायद। हाँ ठीक है। अभी अभी इसमें आ जाओ आप एडिट विथ एलिमेंटर में आओ आप।
हाँ फुटर एडिट विथ एलिमेंटर ना।
हाँ एडिट विथ एलिमेंटर हाँ। हम्म अभी हाँ हाँ ठीक है ना।
फुटर सेक्शन ही आ रहा है ना।
तो अच्छा वो ऑल डिफ़ॉल्ट है ना यार।
हम्म।
हाँ वो तो है एक्चुअली कभी
हाँ डिफॉल्ट है मतलब मेन कंसर्न तो यही था कि ओवरऑल पेज के साथ ये भी दिख रहा था ना।
हाँ हाँ। हाँ हाँ एक्चुअली फिर ये भी फुटर में है इंक्लूड हाँ मुझे कभी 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 क्या होता है आ, जैसे आ, हम लोग यार ये वहाँ पे इतने सारे टैब ओपन करके रखे हो ना बहुत कंफ्यूज हो रहा हूँ।
तो I believe हाँ ये भी फुटर में ही और डाल के रखा है वो टेम्पलेट में। हम्म। तो मैं क्लोज कर देता हूँ।
ठीक है ठीक है रुको रुको एक मिनट मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ फिर हो जाएगा। कभी कभी क्या होता है कभी कभी क्या होता है कि आ, आ, क्या बोलते हैं उसको फुटर जो होता है ना डिफ़ॉल्ट नहीं आता किसी भी टेम्पलेट या थीम के साथ।
हम्म, हाँ हाँ।
हम लोग अगर ब्लॉग का ये, ये करते हैं ब्लॉग का थीम इंस्टॉल करते हैं तो उसमें भी नहीं आता हमको मैन्युअली करना पड़ता है।
हम्म,
ओके सो अभी क्या हो गया कि यहाँ पे डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट के साथ ये फुटर भी आया है।
हाँ हाँ।
लेकिन हम लोग आगे की जो पेजेस जैसे अबाउट अस सर्विसेज़ पेज ये सारे पेजेस हम लोग अगर क्रिएट करते हैं तो उसके साथ नहीं आता।
हम्म, ओके।
तो उस टाइम पे क्या करना है हमको जैसे मैंने अभी बताया था एक प्रोसेस उसको राइट क्लिक करो एक एक विजेट को सॉरी एक सेक्शन को ठीक है और उसको सेव एज टेम्पलेट करके रख दो। उसको कोई एक हाँ ये वाला ये वाला कर लिया आपने ठीक है।
हाँ ये वाला कर लिया ना सेव एज टेम्पलेट ही कर लिया था। हाँ अभी यहाँ पे रहेगा वो।
अगर आप यहाँ पे यहाँ जैसे आप यहाँ पे आओगे माई टेम्पलेट्स में आना तो यहाँ पे है ठीक है।
हाँ
यहाँ पे अगर आप इंसर्ट कर दोगे यहाँ पे आप अगर इंसर्ट कर दोगे तो ये इंसर्ट तो हो जाएगा यस यस करना है।
हाँ ओके। नहीं नहीं।
जस्ट अ मिनट ये इंसर्ट कर दोगे तो फिर से डबल आ जाएगा।
ओके।
आ गया क्या?
एक मिनट हाँ।
एग्जिट किया था है ना?
हाँ, आ गया। दो आ गए ये क्या?
दो आ गए। तो हाँ तो अभी क्या होगा अभी क्या होगा इसको अगर आप अपडेट कर दोगे तो ये पूरा टेम्पलेट हो जाएगा फुटर का।
ये क्या ये क्या? हाँ। हम्म, हाँ हाँ ओके।
तो अभी इस इस थीम में या इस टेम्पलेट में क्या किया है आ, जो ऊपर का सेक्शन है और नीचे का सेक्शन है जैसे ये विजेट्स का और ये ये जो है सब्सक्राइब एंड सेव वाला ऑप्टिन वाला ये भी इससे क्या बोलते हैं फुटर में लिया गया है ना?
हम्म हम्म हम्म, हाँ हम्म, ओके।
तो ये डिफ़ॉल्ट फुटर में आ गया। सभी पेजेस को जैसे मैंने अभी बताया था पिछले वाले टैब में हेडर फुटर वाले कि वहाँ पे हम लोग रूल्स अप्लाई करते हैं कि फुटर किस पेज में दिखाना है या किस पेज में नहीं दिखाना है।
हम्म, ओके। हम्म,
कैसे कैसे जैसे कि हमें कुछ कुछ पेजेस पे फुटर हेडर नहीं दिखाना होता है। जैसे लैंडिंग पेज पर्पज अगर हम लोग लैंडिंग पेज के पर्पज से अगर हम लोग पेज क्रिएट कर रहे हैं तो हमें फुटर और हेडर नहीं दिखाना होता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
है ना? मोस्टली आपने देखा होगा किसी लैंडिंग पेज में आप गए होगे तो हेडर भी नहीं रहता और फुटर भी नहीं रहता है, कुछ रहता ही नहीं है, है ना?
हाँ नहीं रहता है लाइक क्लिकेबल कुछ रहता ही नहीं है वहाँ पे।
तो वो आ, उसके लिए है, मतलब हमें रूल लगाना है कि हमें उस पेज पे ऊपर हेडर नहीं लगाना है और फुटर नहीं लगाना है, बेसिकली वही होता है।
हम्म,
बाकी नॉर्मल जो वेबसाइट रहती है, बिजनेस वेबसाइट्स रहती है या फिर बाकी की जो भी वेबसाइट्स रहती है पोर्टफोलियो वगैरह, तो आ, हम लोग फुटर देते हैं या हेडर भी दे देते हैं।
ओके ओके
सिर्फ लैंडिंग पेजेस के लिए अप्लीकेबल नहीं होता हेडर फुटर।
ओके और और एक था ये ऑल कोर्स वाला पेज है ना
हाँ। हम्म हम्म
तो यहाँ पे ना अभी ये देखो फीचर्ड कोर्स का ये सेक्शन है तो यहाँ पे एक ये एरर दे रहा है आई बिलीव ये वो एक्स्ट्रा प्लगइन है उसके वजह से दे रहा है।
हम्म हम्म। ये कोड कोड है, शॉर्ट कोड है, शॉर्ट कोड है।
ओके तो आई बिलीव ये कोर्स लिस्ट का है ना कोर्स लिस्ट का शॉर्ट कोड है आई बिलीव।
हम्म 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 शॉर्ट कोड है और वो आपने ठीक से एम्बेड नहीं किया है। तो कौन सा प्लगइन यूज किया है आपने?
नहीं मतलब मैंने उसको कुछ किया ही नहीं है।
आपने कौन सा प्लगइन है यूज किया?
आ, इसके दो प्लगइन है जो लाइक पेड है बट वो फ्री टेम्पलेट था ना तो इंस्टॉल नहीं हो पाया because those plugin was paid तो वो मैंने नहीं डाले।
हम्म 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 हम्म
एक तो एलएमएस का था लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम का और एक सेम लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम का था कोर्सेज का।
हम्म हम्म कौन सा प्लगइन, कौन सा प्लगइन?
कोर्स आ, मैं नाम भूल गया उसका बट दो थे नॉर्मल एलएसएम में एलएमएस में रहते वो। एक तो कोर्स लिस्ट का था।
आ, कैसा है, कैसा है मैं बताता हूँ।
हाँ
नॉर्मली क्या होता है, एलएमएस की जो वेबसाइट्स रहती है, एलएमएस की वेबसाइट्स के लिए डिफरेंट थीम्स आते हैं, ठीक है।
हाँ हाँ। हम्म
अगर आप एस्ट्रा थीम में अगर आप एलएमएस सॉरी एलएमएस अगर वेबसाइट बना रहे हो एलएमएस लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम का, तो एस्ट्रा के साथ एलिमेंटर के साथ और एक प्लगइन आता है लर्न डैश करके।
आई बिलीव लर्न डैश का था।
लर्न डैश प्लगइन फ्री नहीं है, हाँ पेड प्लगइन है, ठीक है।
हाँ वही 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 पेड था तो इसलिए हाँ इंस्टॉल नहीं कर पाया तो मैंने टेम्पलेट कर
और एलिमेंटर और लर्न डैश का कोलैबोरेशन हुआ है।
हाँ हाँ।
Will we will keep and specifically for WordPress. So for now, let's learn the further topics. Okay.
<laughs> ठीक है ठीक ओके
हाँ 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 ओके ओके सो ठीक है ना, हम लोग ये डिस्कस करते हैं बाद में।
हाँ हाँ चलेगा not an issue.
ओके सभी सभी प्रॉब्लम्स जो भी हैं आपके, ईच एंड एवरी प्रॉब्लम मैं सॉल्व करूँगा, ठीक है, कोई इशू नहीं है, क्योंकि अगर हम लोग इस पे डिस्कस करते रहेंगे तो हमारा टाइम भी चला जाएगा, ठीक है।
हम्म हाँ पूरा टाइम ओके
आ, कोई इशू नहीं है, हम लोग एक स्पेसिफिक एक शेड्यूल बनाते हैं WordPress के लिए, ओनली फॉर WordPress.
हम्म
जो भी डाउट्स हैं हम लोग क्लियर कर देंगे, ठीक है।
ओके।
Okay, I will off my video. Okay.
ओके मेरा स्क्रीन दिख रहा है आपको?
अभी नहीं।
ओके हम्म सो आज किसी को और कुछ प्रॉब्लम होगा तो आप मुझे बताओ, अभी कैसा है ना टाइम निकल जाएगा। सो, मैं अभी क्वेश्चन आंसर नहीं लूँगा, हम लोग एक स्पेसिफिक सेशन करेंगे क्वेश्चन आंसर के लिए जब भी WordPress कंप्लीट होगा।
Okay.
Okay so just a minute. हाँ, सो, अभी हम लोग देखते हैं कि जैसे उस दिन हमने देखा था डोमेन परचेस किया है, सपोज हमने डोमेन परचेस किया और अब परचेस कैसे करना है वो तो आप जानते ही होंगे, I believe जानते हैं सब लोग,
हम्म, हाँ।
कोई इशू नहीं है। जैसे हम लोग अमेज़न से प्रोडक्ट खरीदते हैं उसी तरीके से है, ठीक है। सो, और हमने एक सी पैनल खरीद लिया, जैसे सी पैनल यानी कि hosting, hosting खरीदे, hosting जब खरीदते हैं हम लोग तो हमको एक सी पैनल का एक मेल आता है इस तरीके से, ठीक है, एक मेल आता है। सिर्फ पहले तो hosting देख लेते हैं। जैसे मैं होस्टिंगर की वेबसाइट पर हूँ और ना मैं कोई प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, ना मैं कोई एफिलिएट देने वाला हूँ आपको <laughs> don't worry, मैं सिर्फ दिखा रहा हूँ आपको। जैसे ये होस्टिंगर की वेबसाइट है तो यहाँ पे hosting में आता हूँ मैं, शेयर्ड hosting में, शेयर्ड वेब hosting में। यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट प्लान्स हैं। ये एक प्लान है fifty nine rupees per month, ये है one one nine rupees per month, ये two fifty nine rupees per month. इसमें हम लोग एक वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं, ten G B S S D storage, ten thousand visits monthly, एक ईमेल अकाउंट बना सकते हैं वगैरह वगैरह जो भी है। सो सिर्फ ये एक वेबसाइट के लिए है। और यहाँ पे हम लोग इस वेबसाइट में हंड्रेड वेबसाइट बना सकते हैं, ट्वेंटी जी बी स्टोरेज वगैरह ये है, फ्री ईमेल और एक डोमेन भी फ्री दे रहे हैं वो लोग, एस एस एल सर्टिफिकेट भी फ्री है और WordPress एक्सेलरेशन बाकी की जो फीचर्स हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर कोई भी हम लोग एक hosting सिलेक्ट करते हैं और उसको परचेस करते हैं, जैसे ये वेबसाइट है एक क्लाइंट के लिए, एक्चुअली इसका एफिलिएट लिंक मुझे अक्षय ने दिया था, अक्षय इसका एफिलिएट चलाते हैं, तो यहाँ से मैंने एक hosting परचेस किया था एक क्लाइंट के लिए। तो जैसे यहाँ पे मैं लॉगिन करता हूँ, पर सबसे पहले तो अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा आपको।
यहाँ पे मैं लॉगिन करता हूँ।
तो ये सब hosting इतना चीप कैसे है? Are they reliable? अच्छे हैं मतलब ये लोग?
हाँ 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 रिलायबल। कैसा है कि hosting जो शेयर्ड hosting लेते हैं हम लोग तो वो चीप ही होता है।
Right right.
हाँ, शेयर्ड hosting चीप ही होता है, या फिर हम लोग वीपीएस ले रहे हैं या फिर क्लाउड hosting ले रहे हैं तो वो एक्सपेंसिव होता है। तो रिलायबल है, बिल्कुल रिलायबल है। सिर्फ क्या होता है कि हम लोग कोई एक hosting जब परचेस करते हैं तो उसका सपोर्ट सिस्टम कैसा है, मतलब अगर हमको कोई प्रॉब्लम आता है, इन केस अगर हमारा वेबसाइट क्रैश होता है या कुछ भी कुछ भी डिस्टर्बेंसेस आते हैं या वेबसाइट लोडिंग का स्पीड कम है या या just like that any other problems अगर हम लोग फेस कर रहे हैं तो हमार हम हमको चाहिए कि इनका जो कॉन्टैक्टस है या इसका जो कॉन्टैक्टस है, ये ये लोग हमको कैसे सपोर्ट करें या हमारे प्रॉब्लम्स ये लोग हमारे प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे या कुछ कुछ जो hosting प्रोवाइडर्स रहते हैं वो रिप्लाई नहीं करते या हमारा जो प्रॉब्लम है सॉल्व नहीं करते। सो so, वो बहुत ही हेक्टिक हो जाता है। मतलब जो भी सर्विस hosting सर्वर हम लोग प्रोवाइड मतलब प्रोवाइडर से खरीदते हैं तो ये लोग कभी कभी सर्विसेज नहीं दे पाते हैं। अब लोकली जो रहते हैं वो लोग वो आ, आ, जैसे ये कंपनी है पूना की तो आ, और बाकी के भी मुंबई जहाँ पे भी है, मतलब बहुत सारे सर्विस मतलब hosting प्रोवाइड करते हैं तो ये लोग भी देते हैं प्रोवाइड। बट जो इंटरनेशनल कंपनीज है जैसे होस्टिंगर, साइट ग्राउंड, साइट ग्राउंड का मुझे अच्छा लगता है, वो मतलब सपोर्ट सिस्टम उसका अच्छा है, बहुत अच्छा है। आ, मैं प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, फिर भी फिर मैं फिर भी मैं बोल रहा हूँ कि मैंने यूज़ किया है तो अच्छा सपोर्ट सिस्टम है उनका भी। सो uh, ठीक है, अभी हम लोग एक आधा एक परचेस किया है तो यहाँ पे मैंने dashboard ओपन किया है एक hosting. और hosting लेने के लिए हमें डोमेन खरीदना सबसे पहले बहुत ज़रूरी है। अगर हम लोग डोमेन नहीं खरीदते तो हम लोग hosting नहीं ले hosting नहीं ले सकते। तो सबसे पहले तो हमें डोमेन खरीदना है और उस डोमेन के साथ हमें लॉगिन करना है, हमारे डिटेल्स भरनी है। और उसके बाद जैसे हम लोग पेमेंट चेकआउट करते हैं तो हमें एक मेल आता है इस तरीके का, ठीक है, इस तरीके का एक मेल आता है। इसमें आ, हमारा hosting का जो भी पैकेज है वो हम डिटेल्स है, जितने भी आ, पैसे लगे उसको खरीदने के लिए, उसका आ, मतलब एक्सपायरेशन डेट कब है वगैरह, उसका यूज़र नेम पासवर्ड वगैरह और उसके नेम सर्वर्स ये हैं, बाकी की डिटेल्स, ठीक है। इतना इतना ही इम्पोर्टेंट है, name servers and user and password. फिर हमको जाना है कहाँ पे, हमारे डोमेन अकाउंट में, जहाँ गोडैडी से हमने डोमेन परचेस किया। ध्यान में रखो, सबसे पहले हमने hosting खरीदा। Hosting खरीदने के बाद हमें मेल आया। मेल आने मेल आने के बाद आ, हम लोगों को क्या चाहिए अभी? यहाँ पे जो नेम सर्वर्स है, ये नेम सर्वर्स, ये इंपॉर्टेंट है, नेम सर्वर्स, ठीक है। नेम सर्वर्स किसी कोई कोई दो का दो नेम सर्वर्स देते हैं, कोई चार देता है, कोई पाँच देता है, कोई छः देता है, डिपेंड करता है, ठीक है। ये ये जो है मेरा एक अकाउंट है गोडैडी का, तो यहाँ पे चार डोमेन होस्टेड है, चार, हाँ चार डोमेन ये मतलब यहाँ इस अकाउंट में है। तो मैं किसी एक डोमेन पे आता हूँ और अगर मुझे आ, वो hosting इस डोमेन पे एक्टिव करना है, मतलब उस डोमेन को लाइव करना है, तो मैं क्या करूँगा, उस डोमेन को सिलेक्ट करूँगा। सबसे पहले तो मेरे अकाउंट में आ जाऊँगा, आने के बाद यहाँ पे ऑल डोमेन्स में, ऑल डोमेन्स के बाद एक डोमेन को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे आता हूँ मैं manage DNS. Manage DNS, DNS का मीन्स फुल फॉर्म क्या होता है, डोमेन नेम सर्वर, ठीक है। इसको मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद मुझे मुझे यहाँ पे नेम सर्वर्स दिखेंगे, ठीक है। या यहाँ ये जो नेम सर्वर्स है मुझे चेंज करने पड़ेंगे। बाय डिफॉल्ट गोडैडी के नेम सर्वर्स यहाँ पे रहते हैं, बट वो कोई काम के नहीं रहते। सो हमको वो नेम सर्वर्स इस नेम सर्वर से चेंज करना है। सो आपको क्या करना है, ये इतना कॉपी करना है, इतना, और ये इसको कॉपी करके अकाउंट में आना है। चेंज नेम सर्वर्स यहाँ पे आपको देता है, एक बटन है वहाँ पे यूजिंग कस्टम नेम सर्वर्स, यहाँ पे आना है आपको। और यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ आना है और इसको डिलीट करना है और यहाँ पे पेस्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे पेस्ट करना है। मैं यहाँ पे पेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि ये वेबसाइट लाइव है, ठीक है, मेरे क्लाइंट की है, तो मैं आपको सिर्फ जस्ट बता रहा हूँ। तो ये वेबसाइट यहाँ पे आपको जितने भी नेम सर्वर्स उस कंपनी ने दिए जहाँ पे आप वेबसाइट सॉरी वेब hosting खरीदे खरीदे हो, तो वहाँ से आपको नेम सर्वर्स मिलेगा। वही नेम सर्वर्स आपको यहाँ पे आके पेस्ट कर देना है।
आईपी के साथ करना है?
हाँ,
आईपी के साथ करने का या आई विदाउट आईपी?
आईपी के साथ करेगा भी तो भी चलेगा, विदाउट आईपी करेंगे तो भी चलेगा, कोई इशू नहीं है था। इतना भी कर सकते हो, ठीक है,
ओके।
इतना भी कर सकते हो, ठीक है। हाँ, विदाउट आईपी करना कोई ये नहीं है, विदाउट आईपी करना।
हम्म,
मैंने शायद पूरा ही किया था एक्चुअली। तो आपको ये करना है, ठीक है,
हम्म,
समझ गए आप?
हाँ हाँ।
हाँ जितने भी नेम सर्वर्स हैं आपको वहाँ पे डालना है। मतलब चार है तो चार छः है तो छः और यहाँ पे यहाँ पे जैसे चार दिख रहा है और और कोई पाँच है तो यहाँ पे और डालना है यहाँ पे, ठीक है? इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। सो यहाँ पे नेम सर्वर्स पेस्ट करने के बाद आपको इसको सेव करना है। सेव करने के बाद आ, अभी आपको कहाँ आना है? आ, जो भी नेम डोमेन नेम है आपका ठीक है जो भी डोमेन नेम है आपका आ, जैसे आ, जैसे मेरा एक डोमेन है ये इंस्पायर वाला तो मैं क्या करता हूँ ये मेरा एक डमी डोमेन है डमी मतलब परचेस किया वाला ही है तो इसको आपको लॉगिन कैसे करना है? अब देखो हमने नेम सर्वर्स डाल दिए हैं सेव भी कर लिया बट कोई कोई hosting प्रोवाइडर क्या करता है कि आपको वो डोमेन लाइव करने के लिए 24 आवर्स का वक्त लेता है राइट सो कभी कभी 12 आवर्स में हो जाता है कभी कभी चार पाँच घंटे में depends upon hosting server provider hosting service provider जो भी हम जहाँ से भी hosting प्रोवाइड मतलब खरीदे हैं वो वो क्या करते हैं 24 घंटा लेते हैं ठीक है? सो 24 घंटे के बाद या फिर हमको देखते रहना है कि एक्टिवेट हुआ है नहीं और वो एक्टिवेट करने के लिए हमको क्या करना है जस्ट हमारा जो भी डोमेन है ठीक है यहाँ पे स्लैश सी पैनल ठीक है X Y Z dot com slash C panel आपको यहाँ पे ब्राउज़र में इंटरनेट बार पे आपको सर्च बार पे आपको ये करना है। सर्च नहीं करना है, सिर्फ़ डालना है और एंटर करना है या फिर कुछ भी कर सकते हो। और यहाँ पे आपको जो भी नेम सर्वर सॉरी जो भी आपको ईमेल आईडी ईमेल आईडी पे आपकी जो मेल आया है, यहाँ पे आपको ये मिला है यूज़र नेम और पासवर्ड। यूज़र नेम और पासवर्ड मिला है, वो यूज़र नेम आपको यहाँ पे डालना है और वो पासवर्ड आपको पासवर्ड के सेक्शन में डालना है, उसको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको मिलेगा इस तरीके का सी पैनल। ओके, ये ये होता है Control Panel, सी पैनल यानी कि Control Panel. अब यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स हैं, सो ये सारे के सारे फीचर्स मैं नहीं बताऊँगा और ये अपने काम के भी नहीं है और ये इतना सब जानना हमारे लिए ज़रूरी भी नहीं है, ठीक है। सो हमको क्या करना है, जैसे अभी मैं क्या करूँगा, आपको सबसे पहले तो यहाँ पे डोमेन अगर हम जैसे यहाँ पे जैसे हैं ये वेब hosting अगर खरीदे हमने, सपोज हम लोग कंसिडर करते हैं, अज्यूम करते हैं कि ये जैसे ये वाली hosting खरीदी हमने one one nine rupees per month वाली, तो यहाँ पे हंड्रेड्स ऑफ वेबसाइट हम लोग होस्ट कर रहे हैं। तो वैसे ही हमको यहाँ पे भी, यहाँ पे भी हम लोग इस जैसे ये सपोज मान के चलो कि इस hosting में हम लोग हंड्रेड वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं, तो यहाँ पे हमको बाकी के डोमेन्स भी डालना है तो डोमेन्स कैसे डालेंगे यहाँ पे? यहाँ पे डोमेन्स सेक्शन में आना है, जैसे फाइल्स हो गया है, डेटाबेसेस, डोमेन्स, डोमेन्स पे आना है। डोमेन्स पे आने के बाद आपको उसको क्लिक करना है। डोमेन्स को क्लिक करने के बाद आपको एक ये आएगा, तो यहाँ पे आपको एक क्या बोलते हैं उसको, यहाँ पे क्रिएट अ न्यू डोमेन, ठीक है, यहाँ पे आपको वो डोमेन का नाम डालना है, जस्ट सबमिट कर देना है। तो वहाँ पे एक जो है डोमेन इंस्टॉल हो जाएगा WordPress में, सॉरी hosting में, WordPress में नहीं, सॉरी hosting में इंस्टॉल हो जाएगा, बट वो दिखेगा नहीं क्योंकि वो वेबसाइट में हमने अपलोड नहीं किया या वेबसाइट हमें उसमें बिल्ड नहीं करी है, तो वो दिखेगा नहीं। जस्ट लाइक that हमको क्या करना है, सब डोमेन्स भी हम लोग क्रिएट कर सकते हैं। सब डोमेन्स पता है सबको?
हाँ।
हाँ, सब डोमेन्स यानी कि जैसे blog dot X Y Z dot com या courses dot X Y Z dot com, जो X Y Z dot com ये मेन डोमेन है हमारा, तो उस डोमेन के नीचे या उस डोमेन में हम लोग मल्टीपल सब डोमेन्स बना सकते हैं, कितने भी डोमेन्स बना सकते हैं, उसका कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं होता। बट रिस्ट्रिक्शंस कहाँ होता है हमें डोमेन सेट करने में, क्योंकि एक कोई जैसे हमने कौन सा प्लान खरीदा है या कौन सा प्लान सिलेक्ट किया है, उस हिसाब से हमको hosting प्रोवाइडर अलाउ करता है कितने डोमेन्स हम लोग ऐड कर सकते हैं। मोस्ट ऑफ द जो डोमेन सर्विस प्रोवाइडर है, दो दो डोमेन्स, तीन डोमेन्स, चार डोमेन्स, इस तरीके से हम लोग इसमें एक hosting पैनल में ऐड कर सकते हैं। बट रिमेंबर वन थिंग कि ज़्यादा डोमेन्स नहीं करना, क्योंकि जैसे देखो यहाँ पे ट्वेंटी जी बी स्टोरेज है यहाँ पे, तो ट्वेंटी जी बी स्टोरेज यानी कि कम से कम अगर बोलो तो दो जी बी अगर पर जैसे पर वेबसाइट या दो या तीन जी बी पर वेबसाइट अगर हम लोग देखते हैं तो तीन चार वेबसाइट या चार पांच वेबसाइट मोस्टली हम लोग होस्ट कर सकते हैं। But I don't I won't recommend कि आपको ऐसा करना चाहिए। जैसे यहाँ पे उन्होंने हंड्रेड वेबसाइट लिखा है, बट ये सही नहीं है, ठीक है। एक hosting में इतने सारे वेबसाइट्स नहीं होस्ट कर सकते, ठीक है। और यहाँ पे जैसे बैंडविड्थ का भी प्रॉब्लम होता है, और अगर किसी वेबसाइट पे, पर्टिकुलर वेबसाइट पे कोई ट्रैफिक आता है तो बाकी की वेबसाइट्स बंद हो जाएगी। जैसे मान लो कि एक चार वेबसाइट है इस hosting ये प्लान में, और चार वेबसाइट है तो, और एक वेबसाइट किसी, जैसे हम लोग कोई न्यूज़ वेबसाइट चला रहे हैं तो न्यूज़ वेबसाइट पे कैसे है ना बहुत सारा ट्रैफिक रहता है। मान लो कि एक वेबसाइट में बहुत सारा ट्रैफिक आ गया किसी दिन, तो बाकी के तीन वेबसाइट क्रैश हो जाएंगे या डिस्टर्ब हो जाएंगे, डिस्टर्ब हो जाएंगे, अनफंक्शनल हो जाएंगे। तो ऐसा नहीं करना है। कोई भी अगर प्लान लेते हो तो उसका एक स्पेस देख लेना, बैंडविड्थ देख लेना, और उस हिसाब से वहाँ पे स्पेस अलोकेट करना, तो ये बहुत ज़रूरी है।
ठीक है, तो ये मेरे को बताना था। यहाँ पे आपको डिस्क स्पेस बताएगा, जैसे ये पाँच जी बी का है, फाइव जी बी डिस्क स्पेस है, तो इसका अभी दो two point zero seven G B use हो चुका है, ठीक है। इसका डेटाबेस का इतना ऑक्यूपाई हो गया है, मतलब जो डिस्क यूजेस है, बैंडविड्थ इसका इतना है, डोमेन्स कितने हैं, सब डोमेन्स कितने हो चुके हैं इस पर्टिकुलर डोमेन डोमेन में, ईमेल अकाउंट्स कितने हुए हैं, मेलिंग लिस्ट कितने हैं, बहुत सारा डिटेल्स हमको यहाँ पे मिल जाता है। और अगर यहाँ पे जैसे मतलब इसका जैसे डिस्क स्पेस फुल होता है या फिर इसमें ट्रैफिक बहुत आता है, तो यहाँ पे ना हमें रेड वार्निंग आता है। ये जो लाइन दिख रहे हैं ना आपको, ये पूरा फिल हो जाता है, पूरा भर जाता है, और ये इंडिकेशन होता है कि हमें वेबसाइट को माइग्रेट करना होगा या फिर आ, आ, बाकी की वेबसाइट्स को जो डेटा है वो उसको डिलीट करना होगा। ये वार्निंग होता है, क्योंकि अगर ये फुल हो गया तो हमारी वेबसाइट्स अन अनफंक्शनल हो जाएंगी, रिस्पॉन्ड नहीं करेंगी, यूजर्स को यूजर्स को का मतलब बैड इफेक्ट जाएगा उस चीज़ का, अगर साइट्स क्रैश हो गए तो। It looks very unprofessional, okay. So ये चीज़ ध्यान में रखो आप। और जैसे मैं बता रहा था कि ऐड डोमेन, जैसे डोमेन ऐड करना है और सब डोमेन, सॉरी ये ऐड ऑन डोमेन्स, हाँ यहाँ पे सब डोमेन्स, ठीक है। सब डोमेन्स अगर आपको उस पर क्लिक करते हो तो कोई भी सब डोमेन आप यहाँ पे क्लिक कर क्रिएट कर सकते हो। जैसे मैं अभी क्रिएट करने जा रहा हूँ, तो ये मेरा रूट डोमेन है, मतलब मेन डोमेन है। यहाँ पे मैंने बहुत सारे सब डोमेन्स क्रिएट करके रखे हैं। सो यहाँ पे मैं एक और सब डोमेन क्रिएट कर रहा हूँ। सो uh, कुछ भी डालते हैं, क्या डालते हैं, एक के बी डॉट, ठीक है, ए के बी डॉट नहीं देते, सिर्फ ए के बी, क्योंकि डॉट यहाँ पे वो ले रहा, वो ऑटोमेटिकली फेच कर लेगा डोमेन का, ठीक है। A K B dot inspire dot in ऐसे हो जाएगा। रूट डोमेन में आपको जस्ट क्लिक करना है, जस्ट क्लिक करना है, आपको कुछ टाइप नहीं करना है, जस्ट क्लिक करना है एंड then create पे क्लिक कर दो। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद सब डोमेन क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। मैं सब डोमेन क्यों क्रिएट कर रहा हूँ, क्योंकि ये जो मेन डोमेन है उसमें ऑलरेडी वेबसाइट होस्टेड है और सॉरी होस्टेड है या बोल सकते हो क्रिएटेड है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, सब डोमेन पे वेबसाइट बनाना सीखेंगे। सब डोमेन पे बनाना बना वेबसाइट बना के मतलब सीखना और सब मेन डोमेन पे सीखना एक ही जैसे है, कोई मतलब इसमें डिफरेंस नहीं है। मैं फिर से आ जाता हूँ यहाँ पे, सब डोमेन मेरा क्रिएट हो चुका है, ठीक है। हम लोग अगर देखते हैं यहाँ पे फिर से सब डोमेन में आके, तो सब डोमेन यहाँ पे कहीं कहीं ये देखिए यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। सो ये सब डोमेन क्रिएट हो चुका है। आ, और मेन डोमेन भी वहाँ पे है, ठीक है। तो ये ऐसा सब डोमेन हम लोग क्रिएट कर सकते हैं। अब सब डोमेन में या मेन डोमेन में हमको WordPress कैसे इंस्टॉल करना है वो भी देखेंगे, बट उससे पहले हम लोगों को एक ईमेल आईडी भी क्रिएट करना है, प्रोफेशनल ईमेल आईडी, ठीक है। तो ईमेल्स हैं यहाँ पे, एक सेक्शन ईमेल्स में आपको आना है, ईमेल अकाउंट्स में, ठीक है। ईमेल अकाउंट्स में आने के बाद आपको यहाँ पे इस तरीके का एक इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे इतने सारे ईमेल आईडी क्रिएट करे हुए हैं। सो मैं, मेरे को एक और ईमेल आईडी बनाना है, तो मैं क्या करूँगा, इसको क्रिएट करूँगा। यहाँ पे एक जो बटन है, ठीक है, क्रिएट करूँगा। और क्रिएट करने के बाद रूट डोमेन है ये वाला, ठीक है, या फिर ये वाला। सो ठीक है, ये वाला ले लेते हैं, ए के बी डॉट। और मुझे यहाँ पे एक मेल आईडी बनाना है, तो मेरा नाम है दीपक और मैं यहाँ पे दीपक ही डालता हूँ, Deepak at the rate A K B dot inspire dot in. इस तरीके से ये मेल आईडी क्रिएट होगा। एक्चुअली आप, आपको भी ऐसे ही करना है। अगर आपको ईमेल आईडी क्रिएट करना है तो आपको सबसे पहले तो डोमेन सिलेक्ट करना है आपका यहाँ पे, और आपको यहाँ पे इस तरीके से ईमेल आईडी मिल जाएगा, बना सकते हो, ठीक है। मैंने सब डोमेन सिलेक्ट किया है और सेट पासवर्ड now, सो सो मैं सेट कर देता हूँ पासवर्ड यहाँ पे, जैसे test at the rate one two three, ठीक है। So enter a strong password, okay, capital T E S T at the rate one two three. अब क्या बोल रहा है, फिर भी हम्म, क्या डालते हैं, E S T rate one two three four five six. क्या हो गया भाई, ऐसा क्यों हो रहा है? ठीक है, ठीक है। अब इसका हमको स्पेस देना है, मतलब स्टोरेज स्पेस ईमेल आईडी का अगर बढ़ाना है तो बढ़ा भी सकते हो और घटा भी सकते हो, ठीक है। एमबी में देना है, जीबी में देना है, टीबी में देना है, मतलब पीबी में देना है। जैसे 1024 एमबी यानी कि वन जीबी हो जाएगा, ठीक है, उतना सफिशिएंट है, या अनलिमिटेड भी कर सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, इसको, इस मेल आईडी को क्रिएट कर देता हूँ। Create so mail ID create हो चुकी है। आ, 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 ये वाली ठीक है। ये मेल आईडी क्रिएट हो चुकी है। सो, अभी मैं फिर से dashboard में आता हूँ। समझ में आ गया ना मेल आईडी कैसे क्रिएट करना है?
हाँ।
हाँ ओके मेल आईडी क्रिएट करने के बाद जैसे हम लोग अगर ईमेल अकाउंट्स में आते हैं तो हमको यहाँ से भी हम लोग मेल्स चेक कर सकते हैं ठीक है? जैसे ये मेल हमने क्रिएट किया है तो यहाँ पे चेक मेल करके ये है या ऑप्शन इस बटन को अगर क्लिक करते हैं तो वेबमेल जो है लॉगिन हमें यहाँ पे मिलता है। और यहाँ पे अगर हम लोग आते हैं ओपन करते हैं इस यहाँ पे इस बटन को तो ये सारा सर्विस हमको मिलता है यहाँ। यहाँ से भी हम लोग मेल्स देख सकते हैं सेंड कर सकते हैं क्रिएट कर सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं। सो, इस तरीके से इसको क्लोज कर देता हूँ मैं। फिर से dashboard में आते हैं। हम्म, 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 ठीक है सब डोमेन क्रिएट कर दिया है हमने और क्या करना है? और और ईमेल भी क्रिएट किया है। जो इम्पोर्टेंट है वही बता रहा हूँ मैं ठीक है?
हम्म।
ठीक है हो गया है अभी। और एक चीज़ रह गई है फ़ाइल मैनेजर फाइल्स ठीक है? फ़ाइल मैनेजर ये जो इसको हम लोग अगर क्लिक करते हैं तो हमारे जो रूट फोल्डर्स हैं रूट फोल्डर्स यानी कि जैसे हम लोग कोई भी वेबसाइट बनाते हैं तो वेबसाइट बनाते हैं जैसे हम लोग थीम अपलोड किए हैं या फिर प्लगइन्स अपलोड किए हैं तो इसका सभी जो सभी इन सभी चीज़ों का डेटा जो है ना यहाँ रूट फोल्डर्स में अपलोडेड होता है डेटा ठीक है? अगर कोई थीम हम लोग WordPress से इंस्टॉल नहीं हो रही है तो यहाँ से भी कर सकते हैं अपलोड ठीक है? सो मैं मेरा जो रूट फोल्डर था जैसे एक के बी डॉट वाला इसको मैं क्लिक करता हूँ तो उसका ये जो है आ, ये जो भी फोल्डर है यहाँ पे क्रिएट हो हो चुका है। क्योंकि यहाँ पे मैंने कोई WordPress इंस्टॉल नहीं किया है ना मैंने मैंने कोई थीम या प्लगइन इंस्टॉल किया है तो सभी एम्प्टी लग रहे लगेगा यहाँ पे। इसको मैं क्लिक करता हूँ इस सब डोमेन को तो यहाँ पे जैसे पूरे के पूरे जो फोल्डर्स हैं यहाँ पे आपको दिखेंगे। इस किसी को भी फाइल्स को छेड़ना नहीं है आपको ठीक है। जैसे मैं डब्ल्यू पी कंटेंट इसको अगर देखता हूँ तो यहाँ पे प्लगइन्स है थीम्स है। अगर कोई थीम आपको अपलोड करना है मैन्युअली तो यहाँ पे भी आपको यहाँ अपलोड का बटन होता है यहाँ पे अगर आप ऊपर देख रहे हो तो यहाँ पे हम लोग अपलोड क्रिएट अपलोड इस पर क्लिक करके यहाँ पे वो फ़ाइल जो भी थीम का या प्लगइन का जिप फ़ाइल होता है तो उसको सिलेक्ट कर सकते हैं और उसको अपलोड कर सकते हैं। जैसे जैसे यहाँ पे कोई जिप फ़ाइल नहीं है सो जैसे देखिए सपोज़ कोई भी एक जिप फ़ाइल है सिलेक्ट करके ओपन कर सकते हो। और उसको ओपन करने के बाद यहाँ पे जिप फ़ाइल ओपन होगा यहाँ पे। उस जिप फ़ाइल को राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट here करना है। अब मैं यहाँ पे तो नहीं करके बता सकता हूँ क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे है। तो जैसे क्योंकि उसमें टाइम भी बहुत जाएगा, ठीक है, जिप फ़ाइल अपलोड होने में और उसको एक्सट्रैक्ट करने में।
तो ठीक है, यहाँ पे मैं अपलोड कर देता हूँ। तो अपलोड करने के बाद उसको एक्सट्रैक्ट करना है, एक्सट्रैक्ट हियर, और जो मेन जिप फाइल होती है उसको डिलीट कर देना है, ठीक है। फिर वैसे के वैसे ही रखना है, उसको कुछ चेंजेस नहीं करने हैं। देन आपको आना है, बैक आना है, देन प्लगइन भी वैसे ही कर सकते हो। अगर मतलब ये कोई लीगल प्रोसेस नहीं है, ऐसा नहीं करते मोस्टली, लेकिन अगर डेवलपर एंड से अगर कोई थीम इंस्टॉल नहीं हो रहा है या कोई इश्यू आ रहा है तो मैन्युअली हम लोग इस तरीके से भी थीम अपलोड कर सकते हैं, प्लगइन्स अपलोड कर सकते हैं। जैसे मैं प्लगइन के ऊपर क्लिक किया तो ऐसे ही हमको प्लगइन को सिलेक्ट करना है, जो भी प्लगइन हमारा जिप फाइल है उसको सिलेक्ट करके वो प्लगइन का जिप फाइल यहाँ पे दिखेगा आपको, उसको राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट कर देना है और जो मेन ओरिजिनल जिप फाइल होती है उसको डिलीट कर देना है, तो वो अपलोड हो जाएगी वैसे के वैसे, ठीक है। सो ये तरीका है एक और। और फिर से बैक आता हूँ मैं। और अगर हम लोग एसईओ, एसईओ का जब पार्ट आएगा हमारा, तो हमको साइट मैप, जैसे एक्सएमएल साइट मैप पता है आपको कोई किसी को? एक्सएमएल साइट मैप
अच्छा नहीं हम्म हम्म
पता है क्या किसी को क्या होता है?
हम्म साइड मैप पता पता।
हाँ, एक्सएमएल साइट मैप, हाँ, तो एक्सएमएल साइट मैप का एक फाइल होता है, वो भी हमें इस तरीके से यहीं, यहीं पर हमें अपलोड करना होता है। तो वो भी मैं मैनुअल प्रोसेस बताऊंगा कि वो किस तरीके से यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, और वाया गूगल सर्च कंसोल या जो भी योस्ट, योस्ट, योस्ट प्लगइन हो गया, ऑल इन वन या रैंक मैथ, इसमें भी हम लोगों को साइट मैप ऑलरेडी क्रिएट होता है।
हम्म,
बट अगर हम लोग किसी प्लगइन का यूज नहीं कर रहे हैं या हम लोग आ, क्या बोल सकते हैं उसको, जैसे योस्ट प्लगइन एसईओ के लिए यूज होता है, रैंक मैथ होता है, तो ये प्लगइन्स क्या करते हैं, ऑटोमेटिकली साइट मैप क्रिएट कर देते हैं।
हम्म,
अब साइट मैप क्या होता है ये हम लोग जब एसईओ का पार्ट आएगा तब लोग हम तब हम लोग देखते हैं। बट मैं एक सिर्फ एक, एक बेसिक चीज यही बताना चाहता हूँ कि साइट मैप भी और रोबोट्स डॉट टी एक्स टी का फाइल भी होता है, तो यहाँ पे हम लोग अपलोड कर सकते हैं। तो ये क्या होता है, हम लोग जब हमारा एसईओ का पार्ट आएगा उस टाइम पे मैं सब समझाऊंगा, अभी नहीं समझाऊंगा। तो यहाँ से हम लोग अपलोड कर सकते हैं। अगर मोस्टली डेवलपर्स जो होते हैं, जैसे आ, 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 क्या बोलते हैं उसको, आ, जो WordPress यूज कर रहे हैं, जिसको डेवलपिंग का पता है, तो वो लोग ये प्रोसेस करते हैं। बाकी मोस्टली 95% लोग योस्ट या रैंक मैथ का यूज करके, ऑल इन वन एसईओ जो भी प्लगइन्स आते हैं उस प्लगइन्स का यूज करके ही साइट मैप या रोबोट्स डॉट टी एक्स टी की फाइल्स यहाँ पे अपलोड करते हैं। तो वो क्या होता है, आप कंफ्यूज मत हो, मैं आपको बारी बारी से समझाऊंगा जब हमारा एसईओ का टॉपिक आएगा वो, ठीक है। अभी वो कुछ ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है, मैं सभी चीजें बेसिक से बताऊंगा वो सभी चीजें, ठीक है। अभी ये जो है रूट फोल्डर्स है, और इसको अब इसमें भी हाँ ठीक है, ये भी ठीक है ठीक है, कोई इशू नहीं। अभी हो गया ये इसमें तो वही समझाना था मुझे। बाकी ये जो भी फाइल्स होती हैं यहाँ पे, इसको कोई भी फ़ाइल को डिलीट नहीं करना है या एडिट नहीं करना है। आ, मैं जस्ट बता रहा हूँ कि आ, कि आपको अगर मैन्युअली थीम अपलोड करना है तो क्या करना है डब्ल्यू पी कॉन्टेंट है यहाँ पे फोल्डर, यहाँ पे आपको थीम्स और प्लगइन्स का फोल्डर दिखेगा, यहाँ पे आके अपलोड करना है, जस्ट एक्सट्रैक्ट कर देना है, बस हो गया। आप जैसे WordPress में आओगे आपको थीम दिखेगा, वो प्लगइन भी दिखेगा, ठीक है। अभी हम लोग आते हैं जो हमारा मेन टॉपिक है, WordPress इंस्टॉल करना है हमें। हमारा तो डोमेन भी हो गया, hosting के साथ लिंक भी हो गया। सपोज 24 आवर्स हो गए, डोमेन हमारा hosting के साथ लिंक हो गया और लाइव है। अभी क्या करना है हमें, WordPress, जैसे यहाँ पे नीचे नीचे आओ आप, जैसे हम लोग कहाँ से आए थे, files, then database, domains, emails, metrics, ये सब चीज़ें ज़रूरी नहीं है देखना, उतना जानने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। आप मैनुअली देख सकते हो वो क्या क्या है, जो जो इम्पोर्टेंट है वो मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। और हम लोग यहाँ नीचे नीचे आते हैं और बाय डिफ़ॉल्ट ये कुछ थीम्स भी यहाँ पे हम लोग इंस्टॉल कर सकते हैं, but it is not recommended again, मैं नहीं बोलता कि यहाँ से कुछ करना है। और यहाँ पे हमें कुछ uh, जो सी एम एस प्लेटफॉर्म्स है, जैसे जुमला, एबेंटकार्ट, P H P B B, जो भी है, मैजेंटो वगैरह यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे जितने भी ये प्लेटफॉर्म्स है, यहाँ पे ये प्लेटफॉर्म्स, इन प्लेटफॉर्म्स पे हम लोग वेबसाइट्स बना सकते हैं। Dolphin, P H seven C M S, Laravel, ये सभी तो मुझे नहीं पता, बट जुमला, मैजेंटो वगैरह पता है, ठीक है। यस, और यहाँ पे हमको कहाँ क्लिक करना है, WordPress. इसमें देखो ये जो Control Panel, सी पैनल का ओवरव्यू है या फिर dashboard है, आ, सभी के इसमें सेम ही होता है। जो भी hosting प्रोवाइडर है उन सभी का सेम ही होता है, कोई डिफरेंस नहीं होता। बस हमको थोड़ा सा नेविगेट करके देखना है कि कहाँ पे कौन सा ऑप्शन है। बाकी थोड़ा फार चेंजेस हो सकता है, बट मोस्टली 99% मैं बोलता हूँ सेम ही रहता है, जो भी dashboard होता है Control Panel का hosting के, सो सेम ही रहता है। तो हमको क्या करना है अभी, हमको आना है नीचे, नीचे आना है, WordPress देखना है, WordPress कहीं है तो Softaculous insta installer, Softaculous apps installer करके एक होगा, सभी इसमें रहता है। तो हमको यहाँ पे WordPress देखना है और इसको क्लिक करना है, ठीक है। और क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। इस तरीके का इंटरफेस ओपन होने के बाद अभी इतने सारे डोमेन्स जो है WordPress इन सब डोमेन्स में इंस्टॉल्ड है एक्चुअली। तो हमने एक नया डोमेन क्रिएट किया था या सब डोमेन क्रिएट किया था, और हमको अगर जो भी मेन डोमेन है हमारा उसको भी इंस्टॉल करना है WordPress, उसमें भी WordPress इंस्टॉल करना है, तो उस तरी, उसको किस तरीके से कर सकते हैं। जैसे ये dashboard ओपन हो गया है, इसमें आपको यहाँ इंस्टॉल दिख रहा है, यहाँ भी इंस्टॉल दिख रहा है, तो किसी के ऊपर भी आप क्लिक कर सकते हो। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ करता हूँ इंस्टॉल नाउ। अभी WordPress का जो लेटेस्ट वर्जन शुरू है वो है 5.6। ओके, सो लेटेस्ट वर्जन शुरू है यहाँ पे, आपको वही सिलेक्ट रखना है जो भी यहाँ पे दिखा है। अगर नहीं है तो लेटेस्ट वर्जन जो भी दिख रहा है आपको उसको सिलेक्ट कर देना। और उसके बाद आपको अगर आपने hosting परचेस किया तो ऑटोमेटिकली आपके आपको एसएसएल सर्टिफिकेट मिल जाता है, तो अलग से कोई इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं होती। और मैं एक और चीज़ बता देना चाहता हूँ कि आप जब भी डोमेन्स डोमेन खरीदो तो डोमेन खरीद खरीदते वक्त क्या होता है कि डोमेन की जो कंपनीज रहती है ना, हमको एसएसएल बाकी के जो प्रोटेक्शन वगैरह ये जो सारी चीज़ें चिपकाने की कोशिश करते हो तो कभी नहीं खरीदना, ठीक है। Hosting में हमको सब फ्री मिल जाता है। सो, ये एक चीज़ थी बताने की। सो, ये है क्योंकि एसएसएल वगैरह सब फ्री में मिल जाता है hosting में, कोई ज़रूरत नहीं है कि अगर अलग से उसको खरीदो वगैरह। मोस्टली एसएसएल का क्या है मीनिंग और वो सिक्योरिटी का पर्पस क्या है, एचटीटीपीएस क्या होता है, ये जब भी हम लोग हमारा एसईओ का पार्ट आएगा वो टेक्निकल एसईओ में आता है। टेक्निकल एसईओ में एसएसएल सर्टिफिकेट, ब्रोकन लिंक्स, बाकी जो भी मेन पॉइंट्स हैं या टॉपिक्स हैं उसको हम लोग ऐसे एसईओ का जब हमको हमारा टॉपिक आएगा उस पार्ट में हम लोग समझेंगे। अभी फिलहाल एचटीटीपीएस को सिलेक्ट कर देते हैं हम लोग, क्योंकि <clears throat> अभी हम लोग एसएसएल क्या होता है, वो क्यों ज़रूरी है वगैरह वगैरह हम लोग नहीं जानेंगे, सिर्फ हमको WordPress इंस्टॉल करना है। ये सारी चीज़ें हम लोग एसईओ के पार्ट में जानेंगे। सो uh, यहाँ पे हम लोगों को डोमेन सिलेक्ट करना है, एचटीटीपीएस सिलेक्ट कर दिया हमने, और इंस्पायर ये जो है हमारा डोमेन सब डोमेन है। अगर मेन डोमेन है तो मेन डोमेन सिलेक्ट कर देना और सब डोमेन है तो सब डोमेन। हमने सब डोमेन क्रिएट किया था तो ये सब डोमेन हमने सिलेक्ट कर दिया। और रूट डायरेक्टरी हमको डब्ल्यूपी यहाँ पे आता है तो इसको निकाल देना है हमको। इसको कभी भी हम लोग अगर इंस्टॉल करते हैं WordPress तो ये जो रूट डायरेक्टरी का फोल्डर होता है ना डब्ल्यूपी वहाँ पे ऑटोमेटिकली आता है, तो उसको याद से रिमूव कर देना, नहीं तो क्या होगा कि X Y Z dot com slash W P इस तरीके से डोमेन आएगा, ठीक है, इस तरीके से यू आर एल बनेगा आपका। सो याद से आपको वो डब्ल्यू पी का जो एक्सटेंशन है वो निकाल देना है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग साइट का नाम दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे मैं मेरा नाम दे देता हूँ, ठीक है, दीपक्स ब्लॉग साइट का नाम, ठीक है। आ, आ, कुछ भी ऐसा एक टैगलाइन या डिस्क्रिप्शन दे देते हैं, welcome to my blog, आपको देना है, ठीक है ठीक है, आपका जो भी साइट का नाम है और आपका जो भी साइट का डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन है या आ, क्या बोलते हैं उसको, टैगलाइन है, ठीक है। आ, ये इसको अनटिक कर देना, मतलब टिक नहीं करना है, ठीक है। यूज़र नेम क्या रखना है आपको वो आप दे सकते हो, जैसे एडमिन है तो एडमिन या फिर कुछ भी, मतलब स्ट्रॉन्ग यूज़र नेम देना और स्ट्रॉन्ग पासवर्ड भी। मैं भी मैं अभी यहाँ पे टेस्ट वन टू थ्री दे देता हूँ, ठीक है, test at the rate one two three देता हूँ, ठीक है। आ, ओके, जो भी हमने ईमेल आईडी बनाया है एडमिन का, तो मैंने मेरा नाम से एक ईमेल आईडी बनाया था तो वो दे देता हूँ। उसके बाद साइट का लैंग्वेज सिलेक्ट करना है, साइट का लैंग्वेज क्या है, इंग्लिश ही रखना है, ठीक है। लॉगिन अटेम्प्ट्स मतलब यहाँ पे देखते हैं हम लोग, protect your site against brute force attack by limiting the numbers of login attempts for your WordPress installation. If selected Loginizer plugin will be installed and activated with your installation. अभी इसको क्या करना है, अगर इसको हम लोग क्लिक करते हैं ना तो लॉगिनाइजर नाम का एक प्लगइन इंस्टॉल हो जाएगा। अगर कोई हमारे वेबसाइट में मल्टीपल लॉगिन करता है, जैसे मैं इसको क्लिक करता हूँ और ये प्लगइन में जाके सेटिंग करता हूँ, जैसे पाँच बार अगर कोई या तीन बार या चार बार कोई अगर लॉगिन अटेम्प्ट करता है W W W dot X Y Z dot com slash W P hyphen admin ये यू आर एल डाल के, अगर चार पाँच बार अगर वो गलत होता है तो उसका उस, उसको परमानेंटली बैन कर सकता है WordPress हमारी वेबसाइट पे आने के लिए। तो इस तरीके का होता है ये एक सिस्टम। उसका आईपी एड्रेस से एक्चुअली होता है, उसका आईपी एड्रेस कभी भी हमारे वेबसाइट में लॉगिन नहीं कर सकता। सो, उसको परमानेंटली बैन करना है या कुछ दिनों के लिए सस्पेंड करना है उस पर्टिकुलर पर्सन को, तो यहाँ से हम लोग कर सकते हैं। अरे एक और थीम, सॉरी एक और प्लगइन आता है आई थीम सिक्योरिटी करके, उसका भी मैं आपको एक सेटिंग्स बताऊँगा आगे चल के कि हमारी वेबसाइट जो है सिक्योर्ड कैसे करनी है। जैसे कोई भी अगर हैकिंग, मालवेयर या फिशिंग पर्पस से रिलेटेड हमारी वेबसाइट को कोई हैक करने की कोशिश करता है तो उसको कैसे हम लोग ट्रैक कर सकते हैं या बोलो या बैन कर सकते हैं या सस्पेंड कर सकते हैं उस पर्टिकुलर पर्सन को हमारी वेबसाइट पे लॉगिन करने के लिए, तो वो भी कैसे करना है। बहुत ही पावरफुल ब्रूट फोर्स करके एक सिस्टम आता है, ब्रूट फोर्स अटैक ये वाला, तो वो भी बहुत ही पावरफुल सिस्टम है। मैंने एक मेरे वेबसाइट पे उसको इंस्टॉल किया, सेटिंग्स किया मैंने उस पर, तो वो मेरे को ही लॉगिन करने से रोक रहा था। <laughs> तो इस तरीके इतना पावरफुल है वो, ठीक है। तो इसको मैं क्लिक नहीं करता हूँ, ये इसका मैं सेपरेटली बताऊंगा आपको, ठीक है। और ऑटो अपडेट के लिए जैसे आ, आ, कोई प्लगइन्स आते हैं तो उसमें आ, हम लोगों को ऑटो अपडेट करना होता है, तो यहाँ पे ठीक है हम लोग मैनुअली करेंगे, हम लोग जब भी WordPress इंस्टॉल करते हैं तो इसको जैसे है मतलब आ, जिस तरीके से हमको यहाँ पे dashboard दिखता है तो उस तरीके से हम लोगों को कर देना है। जैसे ऑटो अपडेट प्लगइन्स है यहाँ पे, ऑटो अगर यहाँ पे हम लोग क्लिक करते हैं तो जो भी अपडेट आता है प्लगइन का वो ऑटो अपडेट हो जाएगा और थीम का भी ऑटो अपडेट हो जाएगा। बट इसमें ऐसा है कि अगर फ्री थीम यूज़ कर रहे हैं तो फ्री थीम का अपडेट आएगा, अगर प्रीमियम थीम यूज़ कर रहे हैं तो प्रीमियम थीम का भी अपडेट आएगा, लेकिन उसके लिए आपको लाइसेंस की ज़रूरत होती है, लाइसेंस कीज मिलती है या कोई प्रीमियम प्लगइन या प्रीमियम थीम अगर हम लोग यूज़ कर रहे हैं तो। फॉर नाउ मैं इसको भी अनटिक कर देता हूँ, अगर आपको करना है तो कर सकते हो, uh, ऐसा मैं रिकमेंड नहीं करता। वहाँ से भी हम लोग WordPress से भी हम लोग ऑटो अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। इसको मैं किसी ठीक है क्लिक करके रख देता हूँ, कोई इशू नहीं। और मैं यहाँ पे एक कहाँ गया ईमेल, हाँ ईमेल इंस्टॉलेशन डिटेल्स टू, मैं ये कर देता हूँ, इसको मैं कॉपी कर देता हूँ ये मेल आईडी को और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। जैसे मैं WordPress इंस्टॉल करूँगा इस मेल आईडी पे मुझे मेल आएगा। तो रेडी टू इंस्टॉल हो गया सब सेटिंग्स हमारा WordPress इंस्टॉल करने के लिए। अभी मैं इंस्टॉल कर देता हूँ, ठीक है, click. This may take three to four minutes, ठीक है, यहाँ पे लिख के आया है तो WordPress इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है, थ्री टू फोर मिनट्स नहीं, दो सेकंड में हो गया, ठीक है। अभी हमको दो यूआरएल्स मिलते हैं, ठीक है। अभी मैं इन सबको अनटिक कर देता हूँ, मतलब रिमूव, इन टैब्स का कोई अभी ज़रूरत नहीं है। अभी आ, ये दो यूआरएल हमें दिख रहे हैं, ठीक है, एक ये और एक ये, ठीक है। ये एडमिन यूआरएल है, ये वेबसाइट का यूआरएल, इसको मैं ओपन करता हूँ और इसको भी मैं ओपन करता हूँ। तो अभी जो वेबसाइट है हमारा इस तरीके का है, डिफ़ॉल्ट थीम, और ये dashboard है हमारा। यहाँ तक समझ में आ गया?
हाँ
हेलो गाइज, यहाँ तक समझ में आ गया ना?
हाँ हाँ आ गया हाँ।
ठीक है, हाँ हाँ।
हाँ।
यहाँ पे एक दो यूआरएल मिलते हैं हमको, एक हमारे मेन वेबसाइट का, एक हमारे dashboard का, ठीक है। और अभी हमको आना है यहाँ पे, जैसे मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। अब यहाँ पे जैसे इसका मैंने आपको समझाया था dashboard का क्या होता है क्या नहीं होता है, मतलब ये जो सभी ऑप्शंस जो है और जो भी ऑप्शंस है हम लोग बारी बारी से समझेंगे। जैसे ही हम लोग थीम्स या प्लगइन्स को इंस्टॉल करते हैं तो नया नया ऑप्शंस यहाँ पे आते जाएगा। अभी हमको करना है थीम्स। अभी हम लोग ब्लॉग का थीम इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। ब्लॉग का थीम इंस्टॉल करेंगे। मैं नए dashboard में आता हूँ।
देखो एक चीज बताना है मुझे, जैसे ब्लॉगिंग, देखो यहाँ पे, सॉरी एक और चीज बता देता हूँ मैं उससे पहले। ये जो थीम है डिफ़ॉल्ट थीम हमें WordPress देता है, ठीक है। ये 2021, 2019, 2020 ये जो थीम्स है डिफ़ॉल्ट WordPress हमें देता है। इसको डिलीट कर देते हैं पहले तो, इसको भी डिलीट कर देते हैं, ठीक है। इसको रख देते हैं क्योंकि हमको एक थीम तो चाहिए, क्योंकि हम लोग कोई अलग से थीम दूसरा अगर इंस्टॉल कर रहे हैं तो ये एक कोई एक थीम चाहिए, ठीक है। सारे के सारे डिलीट मत कर देना। आ, इसको एक चीज़ बताना था मुझे आपको, मुझे आ, दो थीम्स ज़्यादा पसंद है एक्चुअली। एक मिनट, हाँ, कौन से थीम्स पसंद है मुझे ब्लॉगिंग पर्पज से रिलेटेड, वो मैं बता देता हूँ आपको। नोटपैड कहाँ गया? यस, एक तो है न्यूज़पेपर, पता है आपको
न्यूज़पेपर नहीं पता।
न्यूज़पेपर थीम पता है आपको?
नहीं नहीं।
जे न्यूज़,
नहीं नहीं।
जनरेट प्रेस,
हाँ वो।
जनरेट प्रेस पता।
जनरेट प्रेस बेसिकली न्यूज़ की जो वेबसाइट्स रहती है, न्यूज़ न्यूज़ की जो वेबसाइट्स रहती हैं उनके लिए न्यूज़पेपर से ब्लॉगर्स भी बहुत सारे ब्लॉगर्स यूज़ करते हैं न्यूज़पेपर थीम। मेरे एक दो ब्लॉग्स पे भी, मतलब हमारी भी न्यूज़ साइट्स हैं, तो मैं भी न्यूज़पेपर थीम, ये जे न्यूज़ का थीम और जनरेट प्रेस मैंने यूज़ नहीं किया, बट जनरेट जनरेट प्रेस बहुत सारे ब्लॉगर्स यूज़ करते हैं। अगर मैं आपको एक वेबसाइट अगर बताऊं तो शाउट मी लाउड। एक और चीज़, एक और एक ट्रिक या टेक्निक बोल सकते हो, मैं आपको बताना चाहता हूँ। अगर हमको पता करना है कि कौन सा ब्लॉगर या कौन सी वेबसाइट कौन सी थीम यूज कर रही है, कैसे पता करोगे? कुछ पता है, आइडिया है आपको?
फुटर में दिया रहेगा तो?
हाँ
फुटर में अगर क्रेडिट्स दिया रहेगा तो पता चल जाएगा।
हाँ, एक और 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 क्या कर सकते हो आइडिया किसी को है?
ना नहीं पता।
हम्म
हम्म, ना।
आ, जैसे मुझे पता करना है कि ये वेबसाइट है या कोई भी वेबसाइट है, तो मुझे ना क्रोम एक्सटेंशंस मिलते हैं, ठीक है, मतलब आपको भी मिलेगा, मुझे नहीं, मतलब सबको मिलता है। आ, नोट भी कर सकते हो, ठीक है। मेरे पास ऐसे बहुत सारे, मतलब अनगिनत इतने सारे क्रोम एक्सटेंशंस हैं। जैसे जैसे मुझे आ, मुझे अपना टॉपिक आगे बढ़ेगा और कौन सा क्रोम एक्सटेंशन कब यूज़ करना चाहिए ये भी मैं बताऊँगा, ठीक है? और बहुत ही यूजफुल है मतलब मैं ऐसे मतलब एक्सटेंशंस बताऊँगा जो आपने कभी इमेजिन भी नहीं करे होंगे, ठीक है? सो बहुत ही मतलब मज़ा आएगा। जैसे ये शाउट मी लाउड है हर्ष अग्रवाल की वेबसाइट तो ये कौन सा थीम यूज़ कर रहा है? तो यहाँ पे मेरे को एक स्कैन डब्ल्यूपी नाम का एक प्लगइन है, ठीक है? स्कैन डब्ल्यूपी आप लिख सकते हो अगर आपके पास नोट्स है तो कौन सा? Scan W P scan W P नाम का प्लगइन है sorry Chrome extension Chrome extension है, ठीक है? इसको इंस्टॉल करने के बाद अगर आप कोई भी वेबसाइट पे आते हो और इस क्रोम एक्सटेंशन को क्लिक करते हो तो आपको बता देगा कि वो कौन सा थीम यूज़ कर रहा है। अगर उसने कोई सिक्योरिटी वाइज प्लगइन यूज़ किया है तो वो हाइड करके भी रख सकता है, ठीक है? देखो यहाँ पे उसने थीम का नाम दे दिया Astra child Astra theme use कर रहा है हर्ष अग्रवाल और उसमें कौन से कौन से प्लगइन्स है ये भी बता दिया। इजंट इट अमेजिंग
<laughs> वाह।
ठीक है। आ, तो ये इतने सारे प्लगइन्स भी हर्ष अग्रवाल अपनी वेबसाइट में शाउट मी लाउड ब्लॉग पे यूज कर रहा है। सो ये क्रोम एक्सटेंशन हमको बता देता है कि कौन क्या यूज कर रहा है। सिर्फ अगर वो WordPress यू की वेबसाइट सॉरी WordPress पे वेबसाइट बनाया है तभी ये क्रोम एक्सटेंशन काम करेगा। Okay so remember this scan W P ये भी है आ, ये आ, ये प्लगइन सॉरी ये क्रोम एक्सटेंशन है।
okay.
और अगर हमको पता करना है कि कोई भी अगर कोई भी वेबसाइट कौन से प्लेटफॉर्म पे बनी है, अगर मुझे पता करना है कि आ, जैसे आ, जैसे pro blogger pro pro blogger website पता है आपको? प्रो ब्लॉग प्रो ब्लॉगर पता है क्या किसी को?
नहीं।
नहीं पता?
नहीं।
नहीं पता ना? हेलो, आवाज आ रही नहीं मेरी?
नहीं नहीं आ रही है आ रही है।
ओके, प्रो ब्लॉगर ये वेबसाइट है, ये हर्ष अग्रवाल का भी बाप है <laughs> एक्चुअली इंटरनेशनल, जैसे बैकलिंको का जो ब्रायन डीन है या नील पटेल है, तो ये ब्लॉगिंग की दुनिया का बादशाह है प्रो ब्लॉगर वाला जो भी ये बंदा है।
है। हाँ। हाँ। नाम भी वैसा ही है।
ये हाँ, ये जो बंदा है इसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, कुछ तो भी हटके नाम है इसका। सो ये वेबसाइट है, यहाँ पे अगर आओगे आप तो बहुत ही मतलब बहुत ज़बरदस्त कंटेंट आपको यहाँ पे मिलेगा, बहुत ज़बरदस्त। सो I recommend you कि आप अगर वेबसाइट्स के बारे में पता है आपको तो नहीं पता है तो मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप में आपको बता दूँगा कि कौन से ब्लॉग्स पढ़ने चाहिए या कौन से वेबसाइट्स आपको विजिट करने चाहिए रेगुलरली। रेगुलरली अगर आप डिजिटल मार्केटिंग में अगर आप कंटिन्यूस रहना चाहते हो तो you need to visit those websites और ब्लॉग्स रेगुलरली। सो ये है प्रो ब्लॉगर, और भी बहुत सारे हैं, लिस्ट लिस्ट है एक्चुअली मेरे पास, मैं आपको बताऊँगा जब टाइम टू टाइम बताऊँगा, एक साथ नहीं बताऊँगा, ठीक है। आ, ये भी है, ये बहुत ही अच्छी साइट है, ब्लॉग साइट है ब्लॉगिंग के लिए, सिर्फ ब्लॉगिंग के लिए। जैसे शाउट मी लाउड है, जैसे शाउट मी लाउड है, और, और, और भी कुछ है वेबसाइट्स, मैं बताऊँगा आपको। सो ये वेबसाइट अगर मुझे पता करनी है तो स्कैन डब्ल्यू पी में आऊँगा मैं, और इसको भी अगर मैं, इसने अगर ब्लॉग WordPress पे बनाया है तो यहाँ पे scan W P, yes, pro blogger redesign, ये कोई थीम, थीम यहाँ पे तो नहीं बता रहा है, बट इसने कोई थीम हाइड करके रखा है, ठीक है। इसका जो थीम है हाइड करके रखा है इसने, हाइड करके भी रख सकते हैं, और प्लगइन्स दिखा रहा है, ठीक है। ओके, एक्चुअली इसने जनरेट प्रेस यूज किया है, वो कैसे मैं बता देता हूँ आपको। जनरेट प्रेस कैसे यूज किया है उसने, जनरेट प्रेस नाम का प्लगइन, क्योंकि यहाँ पे थ्राइव, थ्राइव, थ्राइव जो है ना, थ्राइव विजुअल एडिटर या थ्राइव आर्किटेक्ट जो प्लगइन होता है जनरेट प्रेस के साथ कंपैटिबल है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
तो ये भी चीज़ें पता रहनी चाहिए आपको कि कौन सा प्लगइन कौन से थीम के साथ कंपैटिबल है या पेज बिल्डर कंपैटिबल है। थ्राइव जो है ना बहुत ही इजी है, जैसे हम लोग एलिमेंटर सीख रहे हैं उससे तो बहुत इजी है, बट उसमें ना हम लोगों को हम हमारे हिसाब से अगर कुछ डिजाइन करना है तो नहीं कर सकते, थोड़ी बहुत लिमिटेशंस होती है। एलिमेंटर इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि आप उसमें सब कुछ कर सकते हो, जस्ट आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है उसमें, ठीक है। ये सारे प्लगइन्स वो यूज़ कर रहे हैं। अगर मुझे पता करना है कि जैसे कोई एक न्यूज़ वेबसाइट्स हैं, ठीक है, N D T V, N D T V, N D T V website पे आता हूँ मैं। अगर मुझे पता करना है कि ये कौन सा थीम यूज कर रहे हैं, ऑब्वियसली ये तो WordPress पे नहीं यूज कर रहे होंगे, है ना, क्योंकि इतनी बड़ी साइट है, न्यूज साइट है, WordPress तो नहीं यूज कर रहे होंगे, राइट। तो मुझे क्या करना चाहिए, मेरे पास एक और क्रोम एक्सटेंशन है, कौन सा, Wappalyzer, W A P double sorry W double, एक मैं यहाँ पे टाइप ही कर देता हूँ, एक है वेपलाइजर, ठीक है, वेपलाइजर ये क्रोम एक्सटेंशन है एक्चुअली, ठीक है। सो नो थैंक्स। इसको मैं डाउनलोड किया मैंने और इसको मैं क्लिक करता हूँ। सो ये इन सब प्लेटफॉर्म के ऊपर बना है, ठीक है। एक एम आई एम्पल्स, कॉमस्कोर, ये कौन से आ, पता नहीं, डेवलपर एंड से पता, मतलब बता सकता है कोई अगर डेवलपर है तो ये कौन से प्लेटफॉर्म है या कौन से सिस्टम में, कौन से प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में बने हैं। और यहाँ पे हम लोगों को सब पता चलता है वेपलाइजर में, जैसे गूगल ऑप्टिमाइज भी क्रिएट किया है, गूगल टैग मैनेजर का कोड लगा है, गूगल एनालिटिक्स का कोड लगा है इसमें, और भी बहुत कुछ। जैसे बाकी की वेबसाइट्स में अगर इसकी वेबसाइट में हम लोग आते हैं तो इसको भी हम लोग वेपलाइजर को क्लिक करके ये देखो यहाँ पे WordPress पे बना है। WordPress ये पीएचपी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यूज़ करके इस प्लेटफॉर्म को बनाया गया है, तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे पीएचपी ही दिखाएगा, ठीक है। और क्या है, और क्या है, और क्या है, ब्लॉग्स, योस्ट का एसईओ, गूगल एनालिटिक्स का कोड है, ठीक है, बाकी कुछ ज़्यादा नहीं है। तो वेपलाइजर भी एक है कि कौन से प्लेटफॉर्म में बनाया है, कौन से जो ट्रैकिंग कोड्स हैं इसमें इंस्टॉल्ड है वो बता देता है वेपलाइजर, ये एक है। और बाकी के भी हैं, इतने सारे मेरे पास है, सारे के सारे बताऊंगा मैं आपको जब भी इन, इनकी ज़रूरत गिरेगी आपको, ठीक है। आ, मतलब जब भी हम लोग कहीं स्टक होंगे तो इन सारे जो है मोस्टली मेरे पास क्रोम एक्सटेंशंस हैं एसईओ के पर्पज से। सो जब भी एसईओ का टॉपिक आएगा इतने सारे जो एक्सटेंशंस हैं मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो मैंने क्या किया है, न्यूज़पेपर, सॉरी कहाँ पे गया, न्यूज़पेपर, जनरेट प्रेस और जे न्यूज़, ये मुझे बहुत पसंद है एक्चुअली ये थीम्स, बट ये प्रीमियम है, ठीक है, प्रीमियम है, सो I won't recommend कि आपको ये परचेस करना चाहिए इनिशियली, ठीक है। मोस्टली ब्लॉगर्स क्या करते हैं कि uh, अगर मैं जैसे अंकित सिंगला की अगर मैं इसमें आता हूँ, सॉरी वेबसाइट में, master blog blogging, master blogging, ये वेबसाइट ये है, ये वेबसाइट जो है ना जनरेट प्रेस में बनी है। आ, इसको भी हम लोग स्कैन डब्ल्यू पी कर लेते हैं, सॉरी फिर से करना पड़ेगा।
ये देखो जनरेट प्रेस इस ब्लॉगर ने ये अंकित सिंगला है फ़ेमस ब्लॉगर है ये भी। आ, ये इसने जनरेट प्रेस यूज़ किया है। एक और ब्लॉगर है आ, आप जानते होंगे Kulwant Nagi affiliate marketer actually.
नहीं सुना क्या हाँ हाँ
पता है क्या इसका नाम? पता है आपने कभी सुना है?
हाँ सुना
ब्लॉगिंग ब्लॉगिंग केज ऐसे कुछ है उसका नाम।
एड्स तो बहुत होते
या
हाँ कुलवंत नागी का। इस ये भी इस बंदे ने भी जनरेट प्रेस का ही यूज़ किया है I guess let let's so mostly मेरा कहने का ये मतलब है कि मोस्टली जो ब्लॉगर्स है ना ओके ये कोई अलग से थीम उसने चेंज किया है रिसेंटली पिछले बार मैंने देखा है देखा था तो ब्लॉगिंग सॉरी क्या था? जनरेट प्रेस ही था।
ओके
सो, ये ये जो मोस्टली ब्लॉगर्स जो रहते हैं ना जनरेट प्रेस यूज़ करते हैं ये थीम क्योंकि बहुत ही लाइट वेट थीम है और इजीली ओपन होती है। आ, मतलब ब्लॉगिंग पर्पज से रिलेटेड तो बहुत ही मतलब अच्छी है generate press but again I won't recommend कि I don't recommend कि आपको खरीदना चाहिए। मैं आपको कुछ फ्री थीम्स भी बताऊँगा। न्यूज़पेपर थीम भी है जैसे न्यूज़पेपर थीम अगर हम लोग देते देखते हैं न्यूज़ पेपर थीम मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये थीम्स यूज़ होते हैं ब्लॉगिंग के लिए। अगर इसको हम लोग लाइव देखते हैं इसका प्रीव्यू ये शायद 59 या 69 डॉलर्स की समथिंग होगी। तो इसमें ना बहुत सारे प्री डिजाइंड टेम्पलेट्स होते हैं। ये तो हम लोग टेम्पलेट्स यूज़ कर सकते हैं। हमें जिस तरीके का भी ब्लॉग बनाना है, जैसे मैगजीन ब्लॉग है या न्यूज़ है या gadgets, life, tech, gossip, fashion, जो भी जो भी हमारा पर्पज़ है उस हिसाब से हम लोग यहाँ से थीम इंस्टॉल कर सकते हैं। एक्चुअली ये क्या बोल सकते हैं, थीम टेम्पलेट टेम्पलेट जो टेम्पलेट है हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं हमारे ब्लॉग के लिए। सो, ये एक बेनिफिट होता है जो प्रीमियम थीम्स होते हैं उनका। So again I won't recommend मेरे पास है ये सभी थीम्स है मेरे पास मेरे पास मैक्सिमम थीम्स है generate press J news newspaper और भी बहुत सारे। जो भी थीम चाहिए मेरे पास है, चाहो तो मेरे से ले लो।
हम्म, हम्म,
ठीक है। आ, अभी देखो यहाँ पे हमने जैसे मैं अभी थीम्स के बारे में नहीं बताऊँगा ठीक है हो गया ये सब इसका काम। अभी हम लोग थीम आते हैं थीम में सर्च करते हैं ऐड न्यू ऐड न्यू में हमें ब्लॉगिंग से रिलेटेड अगर हमको चाहिए तो जनरेट प्रेस का भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा बट वो फ्री वर्जन है ठीक है। Generate sorry generate press generate press देखो यहाँ पे, ठीक है, इसको प्रीव्यू करते थे। सो इस तरीके का है बट मैं इसका भी यूज़ नहीं करूँगा। ये भी अच्छा है मतलब जनरेट प्रेस जो प्रीमियम है उसी के उसी तरीके का है बट अगेन मैं इसको रिकमेंड नहीं करता, या रिकमेंड नहीं करता मतलब करता हूँ बट हम लोग अभी फ्री जो थीम है ना फ्री की रिसोर्सेस हम लोग देखते हैं।
हम्म।
ठीक है, अगर यहाँ पे आप लोग जाओ फीचर्ड में पॉपुलर सेक्शन में आओ तो पॉपुलर सेक्शन में आपको एस्ट्रा और ओशन डब्ल्यूपी दिखेगा ही दिखेगा ओशन डब्ल्यूपी और बाकी के भी थीम्स हैं, ठीक है, बट ये अगेन बिजनेस थीम्स है। तो मैं क्या करता हूँ आपको ओशन डब्ल्यूपी पे ओशन डब्ल्यूपी में मैं बताऊंगा क्योंकि आपको एस्ट्रा तो पता ही है, एस्ट्रा और ओशन डब्ल्यूपी लगभग सेम ही है। सो मैं क्या करता हूँ, एक न्यूज़ वेबसाइट की थीम है न्यूज़ कार्ड करके, news card theme, news card, yes ये वाली थीम मुझे अच्छी लगी। सो मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ, ठीक है। आ, हम लोग ब्लॉगिंग के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं, या न्यूज़ न्यूज़ अगर हमको करना है न्यूज़ से रिलेटेड कोई ब्लॉग तो वो भी कर सकते हैं, या फिर कोई पर्सनल या कोई नीश से रिलेटेड अगर कोई ब्लॉग हमको शुरू करना है तो ये भी अच्छा थीम है। इसको एक्टिवेट कर देता हूँ, ठीक है, एक्टिवेट हो गया थीम। और मैं आता हूँ साइट पे, देखो हो गया। अभी इसमें तो कोई कंटेंट है नहीं, ना कोई मतलब क्या बोलते हैं उसको, ब्लॉग है। सो अभी क्या करेंगे, इसको हम लोग नहीं, इसका अभी आज नहीं हो पाएगा टॉपिक, इसका हम लोग कल देखते हैं क्योंकि कल हमें बहुत सारा टॉपिक कवर करना है। राइट फ्रॉम ब्लॉग लिखते कैसे एक्चुअली, सबसे पहले तो ब्लॉग लिखने के लिए क्या हमको ज़रूरत है किन चीज़ों की। सो, यहाँ पे हमने ये जो प्लगइन इंस्टॉल किया है, the this theme recommends the following plugins, ये रिकमेंड कर रहा है। तो यहाँ पे जैसे ही यहाँ नोटिस दिख रहा है तो इसको क्लिक कर दो आप। सबसे पहले तो dashboard पे आओ आप, ठीक है, dashboard जैसे हम लोग इंस्टॉल करते हैं थीम तो वहाँ पे ना कोई नोटिसेस आते हैं हमें, अगर कोई इंपॉर्टेंट नोटिस है तो उसको मिस नहीं कर देना। यहाँ पे एक नोटिस आई है, यहाँ पे वो बोल रहे हैं कि ये थीम्स के साथ ये प्लगइन्स इंस्टॉल करना बहुत ज़रूरी है। सो मैं क्या करता हूँ, बिगिन इंस्टॉलिंग प्लगइन, ठीक है, वन क्लिक डेमो इंपोर्ट। तो मुझे डेमो इंपोर्ट करना है क्या एक्चुअली, तो मुझे डेमो इंपोर्ट क्या बोलते हैं, कर दे?
ठीक है।
नहीं करते, डेमो नहीं करते हम लोग, स्क्रैच से करते हैं, हम लोगों को कोई डेमो में कोई ज़रूरत नहीं है, स्क्रैच से कर रहे। डेमो इंपोर्ट करेंगे तो क्या होगा कि पूरा का पूरा ये भर जाएगा और हमको कुछ समझ में नहीं आएगा हम लोग क्या कर रहे हैं। रेडीमेड थीम दिखेगा हमको, ठीक है। जैसे हम लोग थीम्स में आते हैं, नहीं इसका प्रीव्यू अगर देखते हैं तो इस तरीके का दिखेगा हम लोग डेमो अगर इंपोर्ट करते हैं तो, ठीक है। तो हमको डेमो नहीं इंपोर्ट करना है, हम लोग स्क्रैच से बनाएंगे पूरा का पूरा ब्लॉग, और ये जो ब्लॉग की साइट है इसको हम लोग डिज़ाइन कर सकते हैं अच्छे तरीके से। सो, अभी हम लोग अभी यहाँ पे स्टॉप करते हैं, क्योंकि कल जो है ना, कल पूरा का पूरा जो सेशन रहेगा हमारा, how to write, sorry how to write नहीं, इसको डिज़ाइन करते हैं पहले तो इसको डिज़ाइन करते हैं। uh, जो ब्लॉग है, ब्लॉग किस तरीके से हमको राइट मतलब लिखना है या यहाँ पे डिज़ाइन करना है, और उसके बाद उसके बाद हम लोगों को इस थीम का कस्टमाइज, मतलब हर एक थीम का एक अपना एक एक लुक होता है, एक अपना एक अलग अलग फीचर होते हैं, तो इन सभी फीचर्स को समझेंगे कस्टमाइज। अगर हम लोग, हमने पिछले पिछले सेशन में देखा था कि एस्ट्रा जो बिजनेस वेबसाइट है हमने बनाई थी तो उसका सेटिंग्स था। अभी हम लोगों को ब्लॉग का सेटिंग्स के हिसाब से हमको उसको कस्टमाइज करना है, तो उसको भी कैसे करना है, और बाकी के जो रिक्वायर्ड प्लगइन्स है कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन या बाकी की जो जो भी प्लगइन्स हैं उसको हम लोग आगे के सेशंस में देखेंगे। और यहाँ पे हमको एलिमेंटर की वगैरह ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और दूसरी चीज़ क्या है कि और दूसरी चीज़ क्या है, इसके साथ साथ मैं एक और थीम बताऊंगा आपको, ओशन डब्ल्यूपी का। ओशन डब्ल्यूपी जो है उसके साथ भी आप बहुत ही मतलब बहुत ज़बरदस्त जो है बिजनेस ब्लॉग वेबसाइट बना सकते हो। बिजनेस ब्लॉग वेबसाइट यानी कि क्या, जैसे एक वेबसाइट है बिजनेस की और उसमें ब्लॉग सेक्शन ऐड करना है या एफिलिएट ब्लॉग अगर स्टार्ट करना है, affiliate blog separately. So Ocean WP में बहुत ही अच्छे अच्छे फीचर्स है, तो वो भी बताऊंगा। ये ये जो है ब्लॉग, ये ब्लॉग हमें न्यूज़ या फिर हमारा जो भी निश है उससे भी, उसके लिए भी हमें ये हेल्पफुल है, तो ये थीम भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। सो, मेरा बेसिकली पर्पज़ ये था बताने के पीछे कि ये थीम इंस्टॉल करने के पीछे। ये थीम न्यूज़ वेबसाइट्स के लिए भी आप यूज़फुल है और पर्सनल ब्लॉग्स के लिए भी या बिजनेस ब्लॉग के लिए भी या न्यूज़ जो भी हम लोग किसी भी सेगमेंट के लिए काम कर रहे हैं तो उस ब्लॉग के लिए। आ, अभी हम लोग क्या करते हैं यहीं पे स्टॉप कर देते हैं इस सेशन को और नेक्स्ट सेशन में हम लोग पूरा का पूरा इसका स्क्रैच से ब्लॉग सेटअप देखते हैं। मतलब ये पूरा ब्लॉग कैसे सेटअप करना है और बाकी की जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं। गुटेनबर्ग क्या होता है क्लासिक एडिटर क्या होता है ये भी देखेंगे। ओके कोई प्रॉब्लम कोई क्वेश्चन
ओके
नहीं फिलहाल तो नहीं।
फ़िलहाल नहीं ना?
नहीं फिलहाल तो नहीं है।
sir ideally blogging ब्लॉगिंग काम कौन सी कौन सी चीज़ के लिए आता है?
नहीं अभी हम लोग करेंगे तभी आ जाएँगे तो
सॉरी
ब्लॉगिंग कौन सी कौन सी चीज़ में काम आता है? मतलब उसका इम्पोर्टेंस और उसका यूसेज कहाँ पे सबसे ज़्यादा होना चाहिए?
हाँ हाँ ये ये मैं कल बताऊँगा सर आपको।
ओके
आ, ये भी टॉपिक हम लोग लेने वाले हैं। ब्लॉगिंग मतलब नीश ब्लॉग्स कौन से कौन से बेस्ट नीशेस हैं जो हम लोग ब्लॉग में आ, मतलब ब्लॉगिंग के पर्पज से यूज़ कर सकते हैं।
हम्म,
और आ, अभी फ़िलहाल ट्रेंडिंग में कौन से ब्लॉगिंग के प्लेटफॉर्म्स मतलब नीश है जो हम लोग कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि ब्लॉगिंग में सैचुरेशन आया है ब्लॉगिंग में सैचुरेशन कभी नहीं आएगा। जब तक गूगल है जब तक इंटरनेट है तब तक ब्लॉगिंग ज़िंदा रहेगी। अगर कोई बोलता है कि ब्लॉगिंग का कोई आ, ये नहीं है लाइफ नहीं है या ब्लॉगिंग में कोई करियर नहीं बना सकता तो वो झूठ बोल रहा है कर सकते हैं। फ़र्स्ट सबसे ज़रूरी है कि पैशन और इंटरेस्ट और और पेशेंस सबसे ज़रूरी है। ब्लॉगिंग में बहुत ज़रूरी है पेशेंस। ओवरनाइट कोई ब्लॉग या कोई वेबसाइट रैंक नहीं होती बहुत ही एफर्ट लगते हैं बहुत ही मेहनत लगती है हार्डवर्क लगता है सबसे ज़रूरी पेशेंस लगता है।
तो जनरली ब्लॉगिंग सब कुछ ऑर्गेनिक और एसईओ से ज़्यादा ही रिलेटेड इनऑर्गेनिक कुछ भी नहीं मतलब सेल्स रिलेटेड जो भी होगा वो ऑर्गेनिक ही होगा।
हाँ ब्लॉगिंग का कैसा है ना ब्लॉगिंग एक्चुअली ऑर्गेनिकली ही ग्रो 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 किया जाता है। ब्लॉग जो होते हैं सबसे मेन ज़रूरी क्या है ब्लॉगिंग में? बैकलिंक्स क्रिएट करना। अगर अगर मुझे अगर कोई पूछता है कि डिजिटल मार्केटिंग में सबसे टफ जॉब क्या है तो एसईओ और एसईओ में भी बैकलिंक्स क्रिएट करना। और बैकलिंक्स क्या होती है? बैकलिंक्स कैसे क्रिएट करना है? और बैकलिंक्स का क्या इंपॉर्टेंस है? और बैकलिंक्स हार्ड क्यों है क्रिएट करना? बैकलिंक्स ऐसे ही कोई नहीं देते थे तो उसके लिए बहुत मेहनत लगती है। और अथॉरिटी वेबसाइट अगर बिल्ड करनी हाँ?
क्योंकि हर वेबसाइट do follow होती है। हर वेबसाइट डू फॉलो का बैकलिंक देती है बहुत मुश्किल से।
नहीं देता नहीं देता। <laughs> एक्चुअली क्या होता है ना यहाँ पे भी पॉलिटिक्स चलती है।
हम्म,
<laughs> बैकलिंक्स क्रिएट करना मतलब बहुत ही टफ जॉब है। और बैकलिंक्स के लिए आ, किसी भी स्पैमी बैकलिंक्स नहीं आने चाहिए। जैसे हमारा कोई ब्लॉग है या वेबसाइट है तो बहुत सारे स्पैमी बैकलिंक्स है, उसको रिमूव कर देना है सबसे पहले। तो गूगल पेनलाइज कर देता है उस वेबसाइट को अगर स्पैमी बैकलिंक्स आ रहे हो तो। ये मैं सिखाऊँगा आपको ऑफ़ पेज एसईओ में।
हम्म।
बैकलिंक्स का जब भी पोर्शन आएगा, हमारा टॉपिक आएगा, क्योंकि अथॉरिटी वेबसाइट बिल्ड करने के लिए बैकलिंक्स बहुत जरूरी है और वो भी रिलेवेंट वेबसाइट से आना, ठीक है। So content is the king in the in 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 uh, in this topic blogging module में content is the king and context is the queen. <laughs> ठीक है। सो, ये uh, हम लोग सभी टॉपिक डिस्कस करेंगे वन बाय वन, क्योंकि uh, कोई भी टॉपिक मैं छोड़ूँगा नहीं। मतलब मेरा जहाँ तक एक्सपर्टीज है डिजिटल मार्केटिंग में, अगर मुझे कुछ भी चीज़ आती है, अगर मैं किसी चीज़ में अच्छा हूँ तो, या फिर मुझे मैं जानता हूँ, मोस्टली मैं सभी टॉपिक्स में मतलब मुझे uh, मतलब एक्सपर्ट नहीं बोल सकता, एक्सपर्ट नहीं कहना भी नहीं चाहिए किसी को, अगर कोई बोलता है तो ही इज़ फेकिंग. मैं मतलब मेरा जो भी करियर रहा है डिजिटल मार्केटिंग में, जितने भी टॉपिक्स या मॉड्यूल्स जानता हूँ मैं सब शेयर करूँगा आपके साथ, है ना। जितनी भी एक्सपर्टीज है मेरे पास, हाँ, जितनी भी एक्सपर्टीज है मेरे पास तो मैं सभी शेयर करूँगा आपके साथ। So don't worry, all right.
Yes
Okay.
कोई कोई क्वेरी है, किसी का क्वेश्चन है किसी का और?
नहीं फिलहाल तो नहीं है कोई।
सनी कुछ तो बोलो यार।
सनी
नहीं नहीं कुछ नहीं।
ब्रो से समथिंग।
नहीं नहीं आ गया है सब कुछ समझ में।
<laughs> कोई भी प्रॉब्लम हो होना तो व्हाट्सएप पे भी आप चैट कर सकते हो, ठीक है।
हाँ। हाँ हाँ ठीक है।
सब लोगों को बोल रहा हूं मैं, अगर किसी को किसी पर्टिकुलर मतलब सीखते वक्त या कोई इम्प्लीमेंटेशन करते वक्त आपको कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो व्हाट्सएप पे क्वेश्चन डाल देना। जैसे मैं फ्री हो जाऊंगा, मतलब मैं फ्री रहूंगा तो मैं आपको उसका रिप्लाई कर दूंगा। मोस्टली स्टूडेंट्स को मैं वही सजेस्ट करता हूँ कि अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो व्हाट्सएप पे कोई स्क्रीनशॉट डाल दो या कोई क्वेश्चन डाल दो, कोई फेस कर रहे हो, so I will get back to you as early as possible.
हम्म, Yep,
Okay,
okay
Perfect okay then कल।
Okay sir, thank you.
thank you.
okay, okay then bye everybody,
Bye sir.
Bye bye.
good night, good night, good night,
Bye sir.
Bye.
bye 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 bye.
Good night.
Bye.